असलाम अलेकूम स्टूरेंस इसमें आज के लेक्चर में हम दों डिसक्स करेंगे कि हाउ तु फाइंड जूडैसिक इक्वेजिन्स इससे रेलिमेंट थी आपको इस बुक से मिल जाएगी इवन प्रैक्रिस पॉब्लम मिल जाएंगे डैरिवेशन भी आपको इस जासे मिल जा क्या होते हैं कि अधिये जादै शौक स्टेंस के लाईटरे साथ सकः में एक पॉइंट यह इस पॉइंट से 2डख़ जाने के लिए हमारे आप यहां पर होंगे नकिएधि प्लू में बियुक्त क्हरें है एक गरीन में माने पास डिडां किया और थर्ड यह रड लाइन में तो यह रड़्स में पास है रिमसीमेंels आ जाने वाला यह रडी चौर्टर टार्स पाथ इस चाटस पाथ को ते में घ्यृडसिक ऑफ चुछ स्पेस्ट होती है हमारे पास उसमें करवेचर ہوتा है हमारे पास zero जब करवेचर जी रहा है at a minute ओ वो फ़ेयर फेस time अगर flat space time entertainment there is not any kind aint of bending over there of bending नहीं है तो वॉह won वहा हमार पास site xy plane कि Φ्राक कर ले तो एक flat space मायरे पिस उसमें जो सौटेस्ट सो उते हैं याद कटेख्या य्माइरे ठीड इसे ऐसे यूह जो सुसटेस्ट होँगी उसके लावा जो करफ पास होंगे आगे लेकिन वो शॉट टैस्ट नहीं होगे तो यह दिखेंगा फ्रैट स्पेस्टाइम में के युक्ली इंट स्पेस्ट में हमारे पास जो शॉट अश्प डिस्टेंस हैं वह हमेशा एक स्टेट लाइन की फार्म में आपको मिलते हैं ठीक है और इन डिस्टेंस को डडे में तो तो आप यह जा रहे हैं तो आप रहे हैं तो इस क्वाड़िक पास को आप इस पैराभोलिक बाथ को फालो कर रहे हैं लेकर एस बी में जाने कर यह एक स्टेट लाइन भी है तो यह जो A to B जो डाने वादा यह जो पास है अगर मैं इसको लेट से यह हमारे पास P1 पास है और P2 पास है तो P1 पास यहां पर क्या किलाएगा जूडैसिक कलाएगा इसके लवाँ और कोई भी इसके लवाँ आप कोई भी लाइन नहीं मिलेगी जो कि इससे शॉर्टेस्ट तो आपको A से B में ट्रैवलिंग आपको प्रवाइट कर रही हो इसी तरह अगर हम सेम इसे कॉंसेप्ट को अप्लाए करें नौन फ्लैट स्पेस के उपर जैसे हमारे पर सफियर है हमारे पास सफेरिकल सपेस है सफेरिकल कोडिनेट सिस्टेम है तो इसमें अगर आप लैट वहमकर यहां पे एक स्टेट में कि वहाँ हो आप स्ट्राइवल कर ने करते हुआं करें इस प्रैवल करने के लिए यहीं यह इस बूसकर सकते हैं similarly in opposite way यहां से भी आप A से B में आप जिन तब इस curve पर travel करेंगे तो ultimately आपने 3 dimension में देखें तो आप वहीं पर पहुंचेंगे similarly opposite side में भी अगर हम आएंगे तो opposite side में भी अगर आप इस direction में भी travel करें तो again आपके पास आप B point पहुंचेंगे और यहां पर हमें unique judasic नहीं मिलेगा क्योंकि इस direction में इस direction में और यह direction में इसकी opposite direction we will have four different paths जो एक इतना time लेगे आपको A point से B point में travel करवा देंगे तो इससे क्या conclude किया हमने कि whenever we have non-judastic यानिके sorry not non-judastic हमारे पास जब भी non-flat space होगी यानिके curved space time होगी तो उसमें unique judasic आपको नहीं मिलते flat space time में आपको unique judasic मिलते हैं लेकर curved space time में आपको unique judasic नहीं मिलते हैं जैसे यह example थी कि इसमें आपको four different judasics आपको यहां पर मिल जाएंगे judasic में shortest path तो यह एक understanding थी मारे पास judasic के बारे में इसको अगर हम mathematically देखें कि मैथमेटिकली हमने judasic की कोई किसना define की जा सकती है तो यह मारे पास की जनलाइज form है जो कि drive हुई हुई है demistified की book में तो you can see over there तो इसमें just covariant derivative यूज किया है हमने आप जब counter vector लेते हैं and then आपके पास यह derivative यह हमारे पास differential equation की form में judasic equation आएगी इस general equation का use करके हम different हमारे coordinate system में judasic equations final करेंगे क्या equations होंगी कि like हमारे पास यहां पर क्या show that in three dimension excluding space judasics are straight line यहीं कि हमने जो भी discuss किया प्रीवेसरी जिमेटरी कली यहां जो क्लीडियन space time है उसमें judasic क्या होंगे state line होंगे हमने इसको mathematics है इस equation की मद्द से हमने वह प्रूफ करना और equation find करने है exactly कि वह equation होगी गया ठीक है तो तब से पहले जुरासिका में हमारे पर फाइंड करने के दिए हम युक्लीडियन space time का metric लिख रहे हैं that is one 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 zero zero यह हमारे पर युक्लीडियन space time का हमारे पर metric tensor है और यह हमने generalized form लिख दी again अब इस generalized form में अगर आप देखो तो इसमें यहां पे crystal symbol यूद हो रहा है जो कि आपके हैं स्कर्वेर को रिप्रेजेंड कर रहा होता है और जिकलीडियन space time में नहीं पोरी टर्म हमारे पस जीरो हो जोडी हो सम्क्रेंगी जीरो तो हमारे पस सब्सक्राइब नहीं रहेंगे डी स्केर एक्स डेमडा ओव डी जो घया यह को यह तो आप इस इस डिफ्रेंटिल एक्वेशन की दो दफा जब आप इंटिवेशन करेंगे तो हमारे पास यह एक तो linear equation की form में हमारे पास एक आड़ देगी इसमें x की power देखें तो 1 c b constant of integration और c alpha b constant of integration ठीक है जब first time integration करेंगो c alpha मिलेगा जब second time integration करेंगो तो we will get c beat over here as a constant of integration अब यह equation हमें मिली यह x की power क्या 1 यह linear है और linear equation आपको क्या बता रही होती है कि जो जुडेसिक बनेगा that would be a state line तो इस equation से हमने यह चीज़ प्रूफ कर दी कि हमारे पास euclidean space time में जुडेसिक एक तो unique आ रहा है और दूसरे नमबर पे वो क्या farm हो रहा है एक state line फार्म हो रही है ठीक है ओके next example देखते हम इसकी यह तो generalized थी एक और हम particular example लेते हैं कि find जुडेसिक equation in polar coordinate system पोलर को आडिने में जुडेसिक कोई हैं अब उसके पहले आपको पता हूं कि इसमें बैंड तो इसमें एक और इसमें इंडेटर्फल सिंबल्स आपको अने चाहिए तो हमने नौन जेरो कि सिंबल्स यहां पर लिख दिए और इन 9 किसफल सिंबर्स की बेस पर जो हमारे पर जनलाइज एक्वेजन थी उसको आपने एकस्पैंड करना है तो शुरू करना है है लेकिन हमारे पास अगर एधर कुछफ़ सिंबल में बान हो तो नीचे वाले में हमारे पास गस्त डैबल टू में लिए नॉन जोब तो हमने वन्यू कहले ले लिया तो विट्म ये मेषने के जरूरत नहीं है कि लिए रूट भूड नहीं थी तो सब्जास्ट हमने नॉन्जयू खुष्फल सिंपल की अकॉर्डिंग हमने यहां पीसको लिख दिया उसके पास एक्स एट्राव एक्सटों में इंडिसमें वन देंडिबल को ऐसके दीजगा उसके हमने वेल्यूसमने पूटक आधि अब R का S के respect से derivative लेना तो S time dependent होता है जिनके आप समझें कि R का time के respect से derivative ले रहे हैं तो that would be R double dot double derivative R का तो R double dot पर जान कर दिया आपने और minus R as it is theta का derivative and then again theta का derivative theta dot हो देगा theta dot theta dot whole square बनेगा यह हमारे पस आ रहेगी first judasic equation for the polar coordinates जिसको आपने lambda is equal to one के लिए जो general equation थी इसको expand करके हमने find out किया अब two by two का metric है तो lambda को आपको two भी लेना पड़ेगा तो next में देखे हमें lambda को two consider कर लिया तो lambda two करेंगे तो same equation में just जहां यहां यहां पर पर two put कर दिया और two put करने के बाद new new को आपने expand करने अब यह चीज़ important है कि हमारे पास मारे पास किस्वर सिंबल के ऊपर कंटा वाली जगह पे जो अगर two है तो हमारे पास उसके according दो नॉन जिरो क्रिश्फर सिंबल थे एक one two था और two one था आज दो के वह सिमेट्रिक है लेकि मून्यू के परस्पेक्ट्री से तो दो डिफेंट वैल्यू की expansion हो रही है एक देफ़ा one two के साफसे और एक देफ़ा two one के साफसे तो आपने टू लैम्डा के बाद मून्यू को expand किया तो पहले मून्यू की जगह one two आया और यहां पर भी one and two फिर प्लस फिर किस्वर सिंबल मून्यू की दूसरी expansion जो पुसिबल थी जो नॉन्जिरो की वह two one थी तो इसे भी two and two and one तो मून्यू की जगह two one और one two के साफसे हमने इस मून्यू को expand कर दिया तो इस expansion का ख्यार रखना है यह हमारे crystal symbols की उपर depend कर रही होती है ठीक है तो आगे फिस state forward d square x x 2 था थीटा आ गया two one two one पर one x one है तो आ रहा गया x 2 है तो थीटा आगेगा again x 2 जोगा थीटा और x मंगी जोगा र बाकी सब के आपने क्या ले लिए अब derivative की form में लिख दिया double derivative थीटा का पर हिटा double dot आ गया r का derivative theta का derivative r dot theta dot theta dot and r dot यह दोनों same terms थी तो वह two times होगी and that would be equal to zero तो यह हमारे पास दूसरी judasic equation आगी मारे पास polar coordinates की तो similarly आपने क्या करना है कि आपके पास कोई भी हमारे पास आजे के metric आजे ताई वो cylindrical है spherical है रिंडल स्पेस टाइम है तो आपको उन सब के find out करने आने चाहिए कि आप उन सब की judasic equations किस तरह से find out कर सकते हैं और वो more than two भी हो सकती है इस आल डिपेंड तो उन जो लाइन element तो आपने practice का तोर पे रिंडलर की और cylindrical की यह तो आपको demistified के book में प्रैक्टिस मिल जागी उसके लाबा सफेरिकल और इसके लाबा एक दो और मिट्रिक भी हैं लोग उने class में डिसके स्की में तो उन सब मिट्रिक की आपने practice करनी है जो डैसिक एक्वेजन को find out करने की कि जो डैसिक एक्वेजन आप किस तरह से find out कर सकते हैं थैंक यू अला अफेज